गाईज आपको वैसे तो पता है कि subsidiary books हमारे business बहुत ज़्यादा help करती है जिस पर हमने एक video अप्लोड कर दिया है बट हम आज ऐसे transactions की बात करेंगे जो कि subsidiary books में आही नहीं सकते हैं उसके लिए हमें वापस journal proper बनाना पड़ेगा कौनजे transactions होते हैं कि करकर जानते हैं interest on capital की entry आप जब भी बनाएंगे तो आपको entry बनानी पड़ेगी interest on capital account debit to capital तो आपकी जितनी भी साथ तरीके की subsidiaries है यह वहाँ पर post नहीं हो सकती similarly अगर आप drawings की entry बनाएंगे interest on drawings की तो आपको entry करनी पड़ेगी drawings account debit to interest on drawings इसी तरीके से आप depreciation लगाएंगे fix debts पर तो आपको entry बनेगी depreciation account debit to furniture इसी तरीके से अगर कभी आपका कोई debtor पैसे नहीं देता तो bad debts हो जाते हैं उसके entry बनेगी bad debts account debit to debtors Mohan, Soan, Rohan और आकाश इसी तरीके से अगर आपको भी fix debts purchase करना है credit पर, उधार पर goods purchase करेंगे credit पर तो purchase book में चली जाएगी बट अगर fix debts purchase करना है furniture, plant and machinery, building, equipment और किसी से उधार पर Mohan, Soan, Rohan जे तो ये entry भी आपकी general proper में जाएगी तो ये कुछ transactions ऐसे होते हैं, जो कि आपके किसी भी subsidiary books में नहीं जाते हैं, confused नहीं होना है आपके लिए इनको general proper ही use करना पड़ेगा, वीडियो अच्छी लगी हो तो लैक करते हैं, चैनल को कर लेना, subscribe